अब आप एक train को भी ऐसे ही खरीद सकते हैं। उसके लिए आपको एक छोटी सी अमाउंट देनी होगी। तो आप एक train को कैसे खरीद सकते हैं, आपको कितनी अमाउंट पे करनी होगी, आइए पता लगाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आए तो आप मेरे चैनल रेलवे इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सितंबर मंथ में हुई एक रेलवे ऑफिशियल्स की मीटिंग में यह फैसला लिया गया है कि अब प्राइवेट प्लेयर भी train को परचेज कर सकते हैं। ऐसा इंडिया की कल्चरल और हेरिटेज साइट्स को प्रमोट करने के लिए किया जाएगा ताकि वहाँ पर बेटर कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाए। प्राइवेट प्लेयर के पास train को परचेज करने या लीज पर लेने का ऑप्शन होगा। हालांकि इसमें कुछ शर्तें भी हैं। उदाहरण के लिए अगर अडानी जी एक train को परचेज करना चाहते हैं तो उन्हें मिनिमम 16 कोचेस वाली एक train को परचेज करना होगा। और अगर अडानी जी एक train को लीज पर लेना चाहते हैं तो उन्हें मिनिमम पाँच साल के लिए लीज पर लेना होगा, जिसे कोच के लाइफ के अकॉर्डिंग बढ़ाया जा सकता है। रेलवे मिनिस्ट्री ने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि प्राइवेट प्लेयर अपनी मर्जी से कोचेस में माइनर चेंजेस कर सकते हैं, जैसे इंटीरियर डिज़ाइन या कलर चेंज करना। इसके अलावा उन्हें थर्ड पार्टी एडवर्टाइजमेंट की भी छूट होगी। साथ ही यह भी कहा गया, अगर एक स्टेशन पर दो train एक ही टाइम में आ जाए तो प्राइवेट train को प्रेफरेंस दी जाएगी। train के किराए की बात करें तो वह प्राइवेट प्लेयर ही डिसाइड करेंगे, जिसमें रेलवे के द्वारा कोई भी अपर लिमिट नहीं होगी। ऐसा रेलवे अपनी इनकम को बढ़ाने के लिए कर रहा है। प्राइवेट प्लेयर रेलवे का लोकोमोटिव यूज़ करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ करेंगे तो उनसे हॉलेज चार्जेस लिए जाएंगे। इसके अलावा ये कोचेस रेलवे शेड में खड़ेंगे तो उसके लिए स्टेबलिंग चार्जेस इम्पोज किए जाएंगे। इसी के साथ इस वीडियो का यहाँ पर अंत होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल रेलवे इन्फॉर्मेशन को ज़रूर सब्सक्राइब करें।